आज मैं बना रही हूँ adarak Lehsun ki sabji. खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्थ बेनिफिट्स भी इसके बहुत ही ज़्यादा हैं। तो सर्दियों में इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है और अदरक लहसुन बहुत ही अच्छा होता है सर्दियों में इसे खाना। इसकी तासीर भी गर्म रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं adarak Lehsun ki sabji बना। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तकरीबन 100 ग्राम लहसुन, इसे मैंने छील लिया है। 1.5 inch अदरक का टुकड़ा ले लिया है, 5 टमाटर ले लिए हैं और 3 हरी मिर्चें ले ली हैं। इसे दो तरीके से बनाया जाता है, आप इस सब्ज़ी में प्याज भी डालकर बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर प्याज नहीं डाला है। मैं सिर्फ अदरक लहसुन टमाटर हरी मिर्च से बना रही हूँ। तो ये ऐसे तरीके से बनाकर आप इसे कुछ दिनों के लिए रख भी सकते हैं, जल्दी से सब्ज़ी ख़राब नहीं होती। ये 3 4 5 दिन के लिए आराम से चल जाती है। इसे आप चटनी के तरीके से या सब्ज़ी के तरीके से, दोनों तरीके से आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर लहसुन को मैंने बिल्कुल बारीक नहीं किया है, थोड़ा सा कोर्स रखा है, थोड़ा सा दरदरा पीसा है। अदरक भी हमने पीस लिया है और टमाटर और हरी मिर्च इन दोनों को भी हमने एक साथ पीस लिया है। हमें अदरक और लहसुन दोनों को अलग-अलग पीसना है क्योंकि हम इसे एक साथ में नहीं भूनेंगे, थोड़े से गैप में डालकर भूनेंगे। तो इस कढ़ाई को गरम कर लिया है, कढ़ाई में डाल देंगे 2 Table Spoon सरसों का तेल। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है, आप किसी भी तेल में इसे बना सकते हैं। तेल में धुआं निकल चुका है और अब हम इसमें डाल देते हैं 2 चम्मच देसी घी। आप इस रेसिपी को पूरे देसी घी में भी बना सकते हैं और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ें मिक्स करके बना दी हैं। तो यहाँ पर हाफ टी स्पून जीरा डाल देते हैं, जीरे को थोड़ा सा भुनने देते हैं। तो जीरा देखिए हमारा थोड़ा सा भुन गया है, थोड़ा सा ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं लहसुन। तो पहले हमें लहसुन का कच्चापन दूर करना है, उसके बाद हम अदरक को ऐड करेंगे। अगर हम दोनों चीज़ें एक साथ डाल देंगे तो अच्छे से ये भुनती नहीं है। पहले हम लहसुन को भून लेंगे, उसके बाद हम अदरक डालेंगे, क्योंकि अदरक को ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लहसुन का जो कच्चापन है वो अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने लहसुन को पहले डाल दिया है और अदरक को हम बाद में डालेंगे। तो लहसुन हमारा ऑलमोस्ट भून चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं अदरक। तो पूरा अच्छे से ब्राउन नहीं होना चाहिए। अब हम दोनों को मिलाकर भी भूनेंगे अच्छे तरीके से। 4 से 5 मिनट लग जाएंगे दोनों चीज़ों को अच्छे से भूनने में। तो देखिए कलर जब तक चेंज हो जाएगा तब तक हमें इसे अच्छे से कुक कर लेना है।
और फ्लेम हमें मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पर हम नहीं भूनेंगे इसे, नहीं तो अच्छे से भूनता नहीं है और कलर ही इसका चेंज होगा। तो अच्छे से अदरक लहसुन हमारा भून चुका है, इसमें अब हम डाल देते हैं मसाले। तो मसाले वही
बेसिक जो घर में यूज़ करते हैं वही मसाले हम यहाँ पर यूज़ करें, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डालेंगे इसमें। तो हाफ़ टी स्पून यहाँ पे मैंने Red Chill powder डाल दिया है, जो कुटी हुई लाल मिर्च हम यूज़ करते हैं। हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे, ज़ीरा का पाउडर डालना है। हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर डाल देंगे और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, क्योंकि इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। हमने इस सब्ज़ी में हल्दी का यूज़ नहीं किया, आप चाहें तो कर सकते हैं। मैंने थोड़ी सी रेड gravy बनाने के लिए मैंने इसमें हल्दी नहीं डाली है। अगर आप थोड़ी सी येलो gravy बनाना चाहते हैं तो हल्दी का यूज़ आप कर सकते हैं। तो दो मिनट के लिए हम मसालों को अच्छे से भून लेते हैं, ताकि मसाले और अदरक लहसुन जो है हमारा अच्छे से एक साथ मिलकर भुन जाए। अच्छे से हमारे अदरक लहसुन भी कुक हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर। टमाटर को मैंने चॉपर में ही चॉप कर लिया था, आप चाहें तो इसे पीस कर भी डाल सकते हैं और काट कर भी इसे आप डाल सकते हैं। तो जैसे आपको अच्छा लगे या जैसे कंफर्टेबल हो आप वैसे इसे डाल सकते हैं, जैसे आपका टेस्ट है उसके हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं टमाटर को भी। और अब हम फ्लेम को हाई कर देंगे और टमाटर का पानी हमें बिल्कुल अच्छे से सुखा लेना है। जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होगा इसे भूनना ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये रेसिपी तभी ज़्यादा अच्छी लगती है अच्छे से इसे भूना जाए। अगर हम कच्चा पक्का ही मसाला छोड़ देंगे तो रेसिपी का टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है जितना अच्छा अच्छे से भुने हुए का आएगा। बहुत ही अच्छे से हमें इसे भून लेना है। पाँच से सात मिनट लग जाते हैं क्योंकि अभी हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया तो टमाटर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेते हैं। अगर हम नमक ऐड कर देते हैं तो टमाटर कम टाइम में भी अच्छे से कुक हो जाते हैं। तो हाई फ्लेम पर अभी हम इसे हिलाते हुए अच्छे से इसे पानी सूखने तक कुक कर लेंगे। तो टमाटर का पानी बिल्कुल अच्छे से सूख गया है, हल्का हल्का से इसमें ऑयल भी सेपरेट होने लग गया है। अब हमने इसमें डाल दी है दो बड़े चम्मच भरकर मलाई, जो दूध की मलाई आती है वही मलाई हमने इसमें यूज़ करनी है। आप चाहें तो फ्रेश Cream का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो चीज़ घर में इजीली अवेलेबल हो हमें वही चीज़ इसमें डालनी है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा दूध भी डाल रही हूँ इसमें, तकरीबन एक गिलास के आसपास मैंने इसमें दूध डाल दिया है। या आप दूध अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से डाल सकते हैं, जैसी आपको कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए, जितनी gravy आपको चाहिए आप उसके हिसाब से इसमें दूध या पानी दोनों चीज़ें आप एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको थोड़े दिनों के लिए रखना है इसे तो आप इसमें पानी का यूज़ ना करें, दूध में ही इसे बनाएं अच्छे से।
तो देखिए बस अच्छे से इसे बॉयल आने देंगे, तब तक हम इसे अच्छे से बॉयल आने तक कुक कर लेना है और बिल्कुल भी इसे हमने ढकना नहीं है। ढकेंगे तो दूध कई बारी ढकने से भी फट जाता है। तो अच्छे से इसे खुले में ही हम पका लेंगे और बॉयल अच्छे से आने लग गया है। इसमें ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो चुका है। तो gravy ऑलमोस्ट हमारी बिल्कुल रेडी है। आपको अगर थोड़ी सी थिक करनी है या थोड़ी सी आपको पतली रखनी है, आप उसके हिसाब से अपनी कर सकते हैं। और अब हम लास्ट में इसमें डाल देते हैं हाफ़ टी स्पून Kasturi Methi. ये मेरे पास Kasturi Methi का पाउडर है, अगर आपके पास पाउडर नहीं है, नॉर्मल वाली Kasturi Methi है, उसे आप क्रश करके इसमें डाल सकते हैं। और लास्ट में इसमें नमक भी ऐड कर देते हैं, क्योंकि हमने पूरी रेसिपी में नमक नहीं डाला है, तो टेस्ट के हिसाब से आप अपना नमक एडजस्ट करके डाल सकते हैं। हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है। बहुत ज़्यादा तेज़ नमक इस रेसिपी में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तो नॉर्मल नमक ही हम इसमें यूज़ करेंगे। तो सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है और इतना ज़्यादा अच्छी इसकी खुशबू आ रही है और टेस्ट इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। आप इसे बनाकर एक हफ़्ते के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं। अगर आप इसमें प्याज का यूज़ करते हैं तो ये ज़्यादा दिन नहीं चलती, अगर लेकिन अगर आप बिना प्याज के बनाते हैं तो ये पाँच से छः दिन तक आराम से फ्रिज में रखकर आप खा सकते हैं इसे। और जब भी मन करे, बस कुछ चटपटा खाने का मन करे, पराठे के साथ इसे आप ज़रूर इंजॉय करें। तो सर्व कर लेते हैं इसे गर्मा गर्म रोटी, नान, पराठे किसी के साथ भी। तो सर्दियों में ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा, काफ़ी अच्छी रहती है, काफ़ी हेल्दी है और इसकी तासीर भी थोड़ी गर्म रहती है। तो आप इसे ज़रूर एक बारी बना के देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। देखने में भी अच्छी है, खाने में भी अच्छी, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो जल्दी मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।